हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे 2017 से नवंबर 2020 तक पूछे गए सभी GK PARTS को, जो कि पूछे गए थे TET NON-MEDICAL के एग्ज़ाम में। ये 180 QUESTIONS रहेंगे जो कि हेल्पफुल होंगे आपके आने वाले TET के एग्ज़ाम के लिए। तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के और भी TET से रिलेटेड वीडियोस जो हैं वो देख सकते हैं। तो ये वाला जीके पोर्शन जो है वो पूछा गया था TET NON-MEDICAL के एग्ज़ाम में जो हुआ था 2017 में। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की। शक्तियों के विभाजन का आशय किस प्रकार की सरकार से है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी संघीय। और जितने भी आंसर हम आपको बताएंगे वह अकॉर्डिंग टू आंसर की रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 32 रहेगा, आनंद भवन का नाम स्थान छोड़ा गया है से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर रहेगा आनंद भवन का नाम जवाहरलाल नेहरू से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर रहेगा option C Jawaharlal Nehru. Question number 33 रहेगा, भारत के संसद भवन की परिकल्पना किसने की? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर। और निर्माण वर्ष जो है वो रहेगा 1921 से 1927 का संसद भवन का। क्वेश्चन नंबर 34 रहेगा, निम्न में से क्या सीधे न्यायालयों को संबोधित नहीं होती है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option D FIR. Question number 35 रहेगा, सात बहनों का क्षेत्र है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए उत्तर पूर्वी राज्य। सात बहनों का क्षेत्र उत्तर पूर्वी राज्य है। क्वेश्चन नंबर 36 रहेगा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल यहाँ पर स्थान छोड़ा गया है वर्ष की आयु तक रहता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी 65। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल 65 वर्ष की आयु तक रहता है। क्वेश्चन नंबर 37 रहेगा, राष्ट्रपति भवन में मुगल गार्डन निम्न में से किन बगीचों से प्रेरित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Shalimar gardens. Question number 38 रहेगा, लोकसभा के लिए प्रथम चुनाव इस दौरान हुआ। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी 1951-52। क्वेश्चन नंबर 39 रहेगा, संविधान में मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी पूर्वकालीन सोवियत संघ।
क्वेश्चन नंबर 40 रहेगा, संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत किस राज्य को विशेष दर्जा प्रदान किया गया है? तो आपको बता दें कि 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 जो है वो हटा दिया गया है। तो पहले जो है ये, क्योंकि ये 2017 में पूछा गया क्वेश्चन था, तो उस टाइम जो है वो जम्मू व कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्रदान था, लेकिन 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 को जो है वो हटा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 41 रहेगा, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए नेपाल। तो ये सारे ही क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके आने वाले एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर 42 रहेगा, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। तो कई बार जो है एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन आपने देखा होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा option A Mohammad bin Qasim. Question number 43 रहेगा, लक्षद्वीप द्वीप समूह कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए अरब सागर। क्वेश्चन नंबर 44 रहेगा, निम्न में से कौन भारत का मसालों का बाग नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए केरल, और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर 45 रहेगा, सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है, तो कौन है? ऑप्शन बी सिक्किम, इसका राइट आंसर रहेगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की, निम्नलिखित में से कौन सा संसद त्रिशंकु संसद की व्याख्या है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए ऐसी संसद जिसमें किसी भी दल को पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं है। क्वेश्चन नंबर 47 रहेगा, उच्चतम न्यायालय द्वारा निम्न में से कौन सी शक्ति का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी न्यायिक पुनरीक्षण। क्वेश्चन नंबर 48 रहेगा, भारत के ग्रांड ओल्ड मैन के रूप में निम्न में से कौन जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Dada Bhai Naoroji. Question number 49 रहेगा, डायलिसिस का प्रयोग उन मरीजों के लिए किया जाता है जिनको, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा गुर्दे की तकलीफ हो। क्वेश्चन नंबर 50 रहेगा, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B sir Cyril Radcliffe. Question number 51 रहेगा, एपिसेंटर शब्द किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए भूकंप। क्वेश्चन नंबर 52 रहेगा, निम्न किस जिले में महाराणा प्रताप सागर जलाशय स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। तो ये हिमाचल प्रदेश जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है और आगे यही वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं, हम बताते रहेंगे एचपी जनरल नॉलेज के। हिमाचल प्रदेश में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर है? तो कहाँ पर स्थित है एनआईटी? तो इसका राइट आंसर रहेगा option A Hamirpur, district Hamirpur में। क्वेश्चन नंबर 54 रहेगा, निम्न किस जिले में साक्षरता दर न्यूनतम है? तो न्यूनतम साक्षरता दर जो है वो किस जिले की है? तो ऑप्शन बी डिस्ट्रिक्ट चंबा की। क्वेश्चन नंबर 55 रहेगा, करचम बांगतू जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Sutlej. Question number 56 रहेगा, जनसंख्या 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व है। कई बार जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी 123 व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 57 रहेगा, मणिकर्ण का गर्म जल स्रोत किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Parvati. Question number 58 रहेगा, महमूद गजनी ने नगरकोट कांगड़ा को किस ईस्वी में या सन में लूटा? तो कब लूटा? 1009 एडी में। क्वेश्चन नंबर 59 रहेगा, हिमाचल प्रदेश फ्रंटियर गांधी के रूप में कौन जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Bhajju Ram. Very very important question है क्योंकि कई बार जो है एग्जाम में ये वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर 60 रहेगा, महान क्रांतिकारी श्री यशपाल किस जिले से संबंधित हैं? तो महान क्रांतिकारी श्री यशपाल किस जिले से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए हमीरपुर। चलिए बात कर लेते हैं 2018 में HP TET non medical में जो जीके पोर्शन पूछा गया था उसकी। चलिए अब इसकी बात कर लेते हैं जो 2018 में पूछे गए क्वेश्चन थे। इसमें क्वेश्चन नंबर 31 रहेगा, विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी 21 जून। क्वेश्चन नंबर 32 रहेगा, सार्स क्या है? तो इसका ऑप्शन बी जो है राइट रहेगा, एयरक्राफ्ट। क्वेश्चन नंबर 33 रहेगा, गारो जनजाति भारत के किस राज्य में किस राज्य से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option C Meghalaya. Question number thirty four रहेगा, पंचवर्षीय योजना का विचार भारत ने किस देश से लिया है? तो इसका राइट आंसर रहेगा पूर्व यूएसएसआर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव रहेगा, वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? बात कर लेते हैं वर्तमान 2021 की, तो इसका राइट आंसर रहेगा जस्टिस रमणा और ये 48वें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स रहेगा, कोलार स्वर्ण खदान भारत के किस राज्य में है? तो कोलार स्वर्ण खदान जो है वो भारत के किस राज्य में है? इसका राइट आंसर रहेगा option A Karnataka. Question number thirty seven रहेगा, लिस्बन किस देश की राजधानी है? तो लिस्बन किस देश की राजधानी है? इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी पुर्तगाल। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट रहेगा, हिमा दास का संबंध किस खेल से है? तो इसका राइट आंसर रहेगा दौड़, option A. Question number thirty nine रहेगा, गुरु का लाहौर कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option D Bilaspur. Question number forty रहेगा, हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा तीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन रहेगा, लोसर क्या है? तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर रहेगा, गांव का नाम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू रहेगा, आंध्र जल विद्युत किस जिले में स्थित है? तो आंध्र जल विद्युत परियोजना जो है किस जिले में स्थित है? तो यह है डिस्ट्रिक्ट शिमला में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री रहेगा, अंगा और चुब्बा क्या है? तो अंगा और चुब्बा क्या है? तो ये क्या है? वस्त्र। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर रहेगा, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option D Charles Darwin. Question number पैंतालीस रहेगा, निम्न में से किस मुगल शासक ने पुनः जजिया लगाया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, औरंगजेब। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर छेतालीस रहेगा, रणजीत सिंह किस सिख मिसल से संबंधित थे? तो इसका राइट आंसर रहेगा Sukerchakia, option B. Question number सैंतालीस रहेगा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Hague, Netherland. Question number अड़तालीस रहेगा, किस मुगल वंशीय राजा को नेपोलियन के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Samudragupta. Question number forty nine रहेगा, आनंद मठ के लेखक कौन था? तो आनंद मठ के लेखक कौन था? तो इसका राइट आंसर रहेगा option C Bankim Chandra Chatterjee. Question number पचास रहेगा, हिमाचल प्रदेश में स्थित सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कौन सी है? Option B Shila. Question number fifty one रहेगा, Himachal Pradesh police training centre कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है? Option D Droh.
क्वेश्चन नंबर 52 रहेगा, किस सिख गुरु ने अमृतसर अमृतसर शहर की स्थापना की? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी गुरु रामदास जी। तो किस सिख गुरु ने अमृतसर शहर की स्थापना की? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Guru Ramdas ji. Question number 53 रहेगा, बिनवा जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। क्वेश्चन नंबर 54 रहेगा, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर रहेगा 11 जुलाई। क्वेश्चन नंबर 55 रहेगा, असम का प्रसिद्ध अभयारण्य काजीरंगा किसके लिए प्रसिद्ध है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए गैंडों के लिए। क्वेश्चन नंबर 56 रहेगा, भारत में लिटिल लहासा के रूप में कौन सा स्थान जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B Dharamshala. Question number 57 रहेगा, कौन सी नदी का संस्कृत नाम विपाशा है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option A Beas. Question number 58 रहेगा, झांझर किस जिले का प्रसिद्ध नृत्य है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option A Chamba. Question number 59 रहेगा, हिमाचल प्रदेश में सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी सैनन, जो पड़ती है जोगिंदर नगर में। क्वेश्चन नंबर 60 रहेगा, जातक कथाएं मुख्यतः लिखी गई हैं। तो जातक कथाएं मुख्यतः लिखी गई हैं, तो लिखी गई हैं किसमें, किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। चलिए आगे बात कर लेते हैं HP TET non medical June 2019 में पूछे गए जीके पार्ट की। 2017 और 2018 में साल में एक बार जो है वो टेट का एग्ज़ाम हुआ है, परंतु 2019 से साल में दो बार जो है टेट का एग्ज़ाम होता है, इसलिए जून 2019 में जो है वो टेट का एग्ज़ाम हुआ था। उसमें जो जीके पोर्शन पूछा गया था उसको हम डिस्कस करेंगे और साथ में आपको आंसर बताएंगे। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 31 से। कॉफ़ी का मुख्य उत्पादक देश है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Brazil. Question number 32 रहेगा, कौन सा जीव स्वाद का पता टांगों से लगाता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी तितली। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की। बांधों को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 34 रहेगा, विश्व के सबसे ऊंचे गांव का नाम बताइए। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा किब्बर।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव रहेगा, सुमन रावत को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर रह, रहेगा ऑप्शन डी अर्जुन पुरस्कार और परशुराम पुरस्कार। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स रहेगा, क्षेत्रफल के आधार पर भारत विश्व का कौन सा देश है? तो क्षेत्रफल के आधार पर भारत विश्व का कौन सा देश है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सातवां। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन रहेगा, मलेरिया की दवाई कौन से पेड़ की छाल से बनाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A cinchona. Question number thirty eight रहेगा, हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा में भूकंप कब आया था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी चार अप्रैल 1905 को। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन रहेगा, गुरु नानक देव का जन्म स्थान का नाम है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन को फिर से सुन लीजिए, गुरु नानक देव के जन्म स्थान का नाम है क्या है? तलवंडी। इसका जो है वो ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी रहेगा, जंगल बुक के लेखक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A Rudyard Kipling. Question number forty one रहेगा, पृथ्वी एक घंटे में अपने कक्ष पर अक्ष पर कितना घूमती है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा option C fifteen degree. Question number forty two रहेगा, भाखड़ा बांध की ऊंचाई है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा 226 मीटर, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस रहेगा, दुनिया का सबसे नमकीन सागर कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी मृत सागर। क्वेश्चन नंबर चौतालीस रहेगा, ऋग्वेद में प्रार्थनाओं को यहाँ पर स्थान छोड़ा गया है कहा जाता है। तो जो इसका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सूक्त। तो ऋग्वेद में प्रार्थनाओं को सूक्त कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस रहेगा, केसर सागा किसका धर्मग्रंथ है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Tibet. Question number छियालीस रहेगा, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा दो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस रहेगा, नीला ग्रह किसे कहते हैं? तो कई बार जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी पृथ्वी।
क्वेश्चन नंबर अड़तालीस रहेगा, वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? इसका जो राइट आंसर रहेगा option A nitrogen. Question number उनचास रहेगा, हरा रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी नीला और पीला। क्वेश्चन नंबर पचास रहेगा, ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर का दर्जा किसने दिया? जो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A UNESCO. Question number fifty one रहेगा, तैरते हुए टापुओं की झील है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा रिवालसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू रहेगा, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। इससे आगे है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, मिलान कीजिए राज्य और अभयारण्य। तो इसमें देखिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी। तो क्या है? असम। असम में क्या है? काजीरंगा, ठीक है, मानस, काजीरंगा। गुजरात, तो गुजरात क्या क्या होगा? गिर। और उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट। इसका तो इसका राइट आंसर रहेगा कौन सा? Option C. Question number fifty four रहेगा, पौधा ना बनने तक बीज का भोजन कहाँ संचित होता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बीज पत्र। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव रहेगा, विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो कौन सा है? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो option C Mawsynram. Question number fifty six रहेगा, पृथ्वी की सतह पर कितना भाग जल से ढका है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह का कितना भाग जल से ढका है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option C three upon four. Question number fifty seven रहेगा, विश्व के सबसे बड़े रेगिस्तान का नाम बताइए। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए सहारा मरुस्थल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट रहेगा, मानचित्र में पानी को दर्शाने के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी नीला। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन रहेगा, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो option A Bachendri Pal.
क्वेश्चन नंबर 60 रहेगा, सुंदरलाल बहुगुणा ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा चिपको आंदोलन, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। तो सुंदरलाल बहुगुणा ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो चिपको आंदोलन इसका राइट आंसर रहेगा। बात कर लेते हैं टेट नवंबर 2019 में पूछे गए जीके क्वेश्चंस की। क्वेश्चन नंबर 61 रहेगा, बोलो ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो option B Google. Question number 62 very very important question रहेगा, विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। तो विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है 4 फरवरी को। क्वेश्चन नंबर 63 रहेगा, वर्ष 2021 में प्रस्तावित महिला क्रिकेट विश्व कप आयोजन किस देश में होगा? तो ये होगा ऑप्शन ए न्यूजीलैंड में। तो अब जो है 2022 में होगा कोविड नाइन्टीन के कारण। क्वेश्चन नंबर 64 रहेगा, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है? कैनबरा। इसका राइट आंसर रहेगा option B. Question number 65 रहेगा, सौर सिंचाई योजना के लिए वित्त वर्ष 2019-20 में कितने बजट का प्रावधान किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा 30 करोड़। तो सौर सिंचाई योजना के लिए वित्त वर्ष 2019-20 के लिए कितने बजट का प्रावधान किया गया है? 30 करोड़। क्वेश्चन नंबर 66 रहेगा, दूध से मक्खन निकालने की विधि कौन सी है? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा अपकेंद्रण, सेंट्रीफ्यूगेशन। क्वेश्चन नंबर 67 रहेगा, नाबार्ड क्या है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा एक बैंक। क्वेश्चन नंबर 68 रहेगा, त्रिगर्त दो भागों में बंटा हुआ था, एक नगरकोट और दूसरा, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी जालंधर। त्रिगर्त दो भागों में बंटा हुआ था, एक नगरकोट तथा दूसरा जालंधर। क्वेश्चन नंबर 69 रहेगा, संविधान के यहाँ पर स्थान छोड़ा गया है, अनुच्छेद की अनुरूपता से राष्ट्रपति को पद से निष्कासित किया जा सकता है। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C 61। Question number 70 रहेगा, रमणीय गांव मलाना का सर्वमान्य शासक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा जामलू। तो क्वेश्चन नंबर 70 को फिर से सुन लीजिए, रमणीय गांव मलाना का सर्वमान्य शासक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा जामलू। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, कई बार जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 71 है, 71 है, मिंजर मेला चंबा जिले में मनाया जाने वाला महत्वपूर्ण मेला है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से निकला कि मिंजर मेला किस डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है? तो किस में मनाया जाता है? डिस्ट्रिक्ट चंबा में।
तो मिंजर मेला चंबा जिले में मनाया जाने वाला महत्वपूर्ण मेला है। मिंजर किसके लिए निरूपित किया गया है? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी मक्की का फूल। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी कई बार जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 72 रहेगा, अटल न्यू इंडिया चैलेंज कार्यक्रम लागू किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा ऑप्शन सी 26 अप्रैल 2018। क्वेश्चन नंबर 73 रहेगा, किस वर्ष ईसा मसीह को सूल पर चढ़ाया गया था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए 33 ईस्वी। क्वेश्चन नंबर 74 रहेगा, हिमाचल प्रदेश में मृकुला देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A Udaipur. Question number 75 रहेगा, रिवालसर में किस बौद्ध भिक्षु का जन्म हुआ था? तो रिवालसर में किस बौद्ध भिक्षु का जन्म हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Padma Sambhava. Question number 76 रहेगा, माई अनफॉरगेटेबल मेमोरीज के लेखक कौन है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Mamata Banerjee. Question number 77 रहेगा, भाई दोना पाई निम्न में से किस आंदोलन का विस्तार था? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा और इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी सविनय अवज्ञा आंदोलन। क्वेश्चन नंबर 78 रहेगा, हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Nagaland. Question number 79 रहेगा, दमदमा साहिब गुरुद्वारा किसकी स्मृति में बनाया गया था? तो दमदमा साहिब गुरुद्वारा जो है वो बनाया गया था गुरु गोविंद सिंह जी की स्मृति में। तो दमदमा साहिब गुरुद्वारा किसकी स्मृति में बनाया गया था? तो गुरु गोविंद सिंह, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 80 रहेगा, निम्न में से किस देश ने औरतों को ड्राइविंग पर करने पर रोक को जून 2018 से हटा दिया था? तो निम्न में से किस देश ने औरतों को ड्राइविंग करने पर रोक को जून 2018 से हटा दिया था? तो इसका जो राइट आंसर वो रहेगा option A Saudi Arab. Question number 81 रहेगा, कौन सा पहाड़ी दर्रा हिमाचल प्रदेश के मंडी और कुल्लू जिलों को जोड़ता है? इसका जो राइट आंसर रहेगा option C Dulchi. Question number 82 रहेगा, सूरजताल झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option D Lahaul Spiti. Question number 83 रहेगा, भारत की सबसे बड़ी प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Aravalli. Question number 84 रहेगा, न्यूरोलॉजी अध्ययन है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा स्नायु तंत्र का। क्वेश्चन नंबर 85 रहेगा, 2001 से 2011 के दशक में हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या वृद्धि दर सबसे अधिक दर्ज की गई है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा B, option B Una. Question number 86 रहेगा, हिमाचल प्रदेश विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Hansraj. Question number 87 रहेगा, शिमला में दूरदर्शन केंद्र कहाँ पर स्थित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी अंबेडकर चौक, चौड़ा मैदान, शिमला। क्वेश्चन नंबर 88 रहेगा, हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश कब बना? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। क्वेश्चन नंबर 89 रहेगा, अजय ठाकुर तथा प्रियंका नेगी किस खेल से संबंधित हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा option C kabaddi. Question number 90 रहेगा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2019 का थीम क्या था? तो इसका जो राइट आंसर है वो option A think equal build smart innovate for change. और अगर आपसे पूछा जाए 2021 का थीम क्या था तो इसका आपने याद रखना है women in leadership and equal future in a COVID nineteen world. चलिए आगे बात कर लेते हैं जून 2020 में पूछे गए जीके QUESTIONS की। इसमें क्वेश्चन नंबर 121 रहेगा, 2019 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए पीटर हांडके। और अगर आपसे पूछा जाए कि 2020 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसने जीता है तो इसका राइट आंसर रहेगा अमेरिकी कवित्री लुइस ग्लूक ने। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 122 की। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के प्रथम उपराज्यपाल की शपथ किसने ली? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए राधा कृष्ण माथुर। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 123 की, भारत के वर्तमान राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Ajit Doval. Question number 124 रहेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये वाला, आर्य समाज के संस्थापक कौन है? कई बार जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Swami Dayanand. Question number 125 रहेगा, भोपाल गैस त्रासदी के समय किस गैस का रिसाव हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी मिथाइल आइसोसाइनेट। इसका राइट आंसर रहेगा option D methyl isocyanate. Question number 126 रहेगा, तवांग बौद्ध मठ भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Arunachal Pradesh. Question number 127 रहेगा, एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A Manila.
क्वेश्चन नंबर 128 रहेगा, दिल्ली के चांदनी चौक में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने का अद्भुत साहसिक कार्य को किसने अंजाम दिया? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A Rash Behari Bose. Question number 129 रहेगा, डेमोग्राफी ज्ञान की किस शाखा का नाम है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी जनसंख्या का अध्ययन। क्वेश्चन नंबर 130 रहेगा, चंद्रमा की रोशनी को धरती पर पहुंचने में कितना समय लगता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, सॉरी दोस्तों ऑप्शन ए 1.3 सेकंड। तो चंद्रमा की रोशनी को धरती पर पहुंचने में कितना समय लगता है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए 1.3 सेकंड। क्वेश्चन नंबर 131 रहेगा, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी दक्षिण अफ्रीका। क्वेश्चन नंबर 132 रहेगा, विधानसभा चुनावों में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के प्रयोग की शुरुआत कब से हुई? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए 1998, 1998 से। क्वेश्चन नंबर 133 रहेगा, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस स्थान पर अवस्थित है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए लश्कर ग्वालियर। क्वेश्चन नंबर 134 रहेगा, किस वर्ष में मद्रास का नाम परिवर्तन चेन्नई के रूप में हुआ? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सतारह जुलाई उन्नीस सौ छियानवे, nineteen ninety six. Question number 135 रहेगा, नीली क्रांति किससे संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, कई बार जो है एग्जाम में पूछा जाता है। तो नीली क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? तो मत्स्य पालन से। क्वेश्चन नंबर 136 रहेगा, जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को ऋण देती है उसे कहते हैं। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा रेपो रेट। क्वेश्चन नंबर 137 रहेगा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के गैर स्थायी सदस्यों का चयन कितने समय के लिए होता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए दो वर्ष, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 138 रहेगा, निम्नलिखित में से किसे पाश्चात्य चिकित्सा का जनक माना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी हिप्पोक्रेटिस।
क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस रहेगा, चंदन काष्ठ के लिए कौन सा राज्य विख्यात है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो option A Karnataka. Question number 140 रहेगा, स्वाधीनता संघर्ष के दौरान भारत कोकिला के अभिधान से किसे संबोधित किया जाता था? तो स्वाधीनता संघर्ष के दौरान भारत कोकिला के अभिधान से किसे संबोधित किया जाता था? इसका राइट आंसर रहेगा option B Sarojini Naidu. Question number 141 रहेगा, मरणोपरांत भारत रत्न सम्मान से सर्वप्रथम किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी लाल बहादुर शास्त्री। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना है आपने और वीडियो को शेयर भी करना है। क्वेश्चन नंबर 142 रहेगा, फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option D ethylene. Question number 143 रहेगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आत्मकथा का शीर्षक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option D an Indian pilgrim. Question number 144 रहेगा, रघुनाथ जी की मूर्ति अयोध्या से कुल्लू कौन लाए? तो इसका राइट आंसर रहेगा option D Damodar Das. Question number 145 रहेगा, 1957 में गठित क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा ठाकुर करम सिंह। क्वेश्चन नंबर 144 रहेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आपने भी कई एग्जाम में इस क्वेश्चनों को देखा होगा। ये वाला क्वेश्चन आपको किसी न किसी एग्जाम में जरूर मिला होगा। एशिया का सबसे बड़ा मछली प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो option C Deoli district Bilaspur. Question number 147 रहेगा, कुल्लू देश की कहानी नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Lal Chandra Prarthi. Question number 148 रहेगा, very very important question, Shimla British राज की ग्रीष्मकालीन राजधानी किस वर्ष बनी? तो किस वर्ष बनी? ऑप्शन ए 1864 इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 149 रहेगा, अमृता शेरगिल कौन थी? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी चित्रकार। और भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान कहाँ अवस्थित है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी शिमला।
चलिए बात कर लेते हैं नवंबर 2020 में पूछे गए जीके क्वेश्चंस की। क्वेश्चन नंबर 121 रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करती है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन। क्वेश्चन नंबर 122 रहेगा, जनगणना प्रत्येक यहाँ पर स्थान छोड़ा गया है वर्षों के बाद आयोजित की जाती है। तो जनगणना प्रत्येक 10 वर्षों के बाद आयोजित की जाती है। क्वेश्चन नंबर 123 रहेगा, नाथुला दर्रा किस राज्य में है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A Sikkim. Question number 124 रहेगा, भारत में प्रथम शेयर बाजार कहाँ स्थापित हुआ था? तो भारत में प्रथम शेयर बाजार कहाँ स्थापित हुआ था? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए मुंबई। और हम जितने भी आंसर आपको बता रहे हैं वह अकॉर्डिंग टू आंसर की रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 125 रहेगा, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी 1935 में। क्वेश्चन नंबर 126 रहेगा, ऑटोमोबाइल निकास प्रदूषक का सबसे अधिक खतरनाक धातु प्रदूषक है। क्वेश्चन को फिर से सुन लीजिए, ऑटोमोबाइल निकास प्रदूषण का सबसे अधिक खतरनाक धातु प्रदूषक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा option D lead. Question number 127 रहेगा, अन्नू रानी किस खेल से संबंधित है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए भाला फेंक। क्वेश्चन नंबर 128 रहेगा, उहल जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Mandi. Question number 129 रहेगा, कपड़े धोने वाली मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी अपकेंद्रीकरण, सेंट्रीफ्यूगेशन। क्वेश्चन नंबर 130 रहेगा, नाखून पॉलिश निकालने वाले द्रव में क्या होता है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा एसीटोन। क्वेश्चन नंबर 131 रहेगा, ब्रिक्स में सम्मिलित हैं। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। क्वेश्चन नंबर 132 रहेगा, भारत में पंचायती राजतंत्र का जनक किसे माना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option D Balwant Rai Mehta. Question number 133 रहेगा, संकल्प परियोजना किसके उन्मूलन से संबंधित है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए एड्स।
क्वेश्चन नंबर 134 रहेगा, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क किस वर्ष गठित किया गया? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी 1985, 1985 में। क्वेश्चन नंबर 135 रहेगा, भारत में भाषाई आधार पर पुनर्गठित होने वाला प्रथम राज्य था। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Andhra Pradesh. Very very important है, कई क्वेश्चन कई बार जो है एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। भारत में भाषाई आधार पर पुनर्गठित होने वाला प्रथम राज्य था। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो option B Andhra Pradesh. Question number 136 रहेगा, rising Himachal global investors meet 2019 की ब्रांड एम्बेसडर थी। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Yami Gautam. Question number 137 रहेगा, हिमाचल प्रदेश में सिंबल बरा राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में सिंबल बरा राष्ट्रीय राष्ट्रीय पार्क जो है वो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 138 रहेगा, कुफरी जीवन और कुफरी ज्योति दो प्रसिद्ध किस्में हैं। तो किसकी किस्में हैं? आलू की। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस रहेगा, रूपिन घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है रूपिन घाटी? ये पड़ती है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। क्वेश्चन नंबर 140 रहेगा, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन नंबर क्या है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए 1100। क्वेश्चन नंबर 141 रहेगा, भारत में सबसे अधिक वन आवरण वाला राज्य कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Madhya Pradesh. Question number 142 रहेगा, निम्नलिखित में से विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक कौन है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B Brazil. Question number 143 रहेगा, भोपाल गैस त्रासदी के समय किस गैस का रिसाव हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। भोपाल गैस त्रासदी के समय किस गैस का रिसाव हुआ था? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C methyl isocyanate. Question number 144 रहेगा, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A vitamin A. Question number 145 रहेगा, यूएसए की सिलिकॉन घाटी किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए।
और हाँ दोस्तों, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जा कर के और भी टेट से रिलेटेड वीडियोस जो हैं वो देख सकते हैं। वीडियो पसंद आ रही है तो इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 146 की। रावी नदी का वैदिक नाम क्या है? इसका जो राइट आंसर रहेगा option A Parushni. Question number 147 रहेगा, कुल्लू एंड लाहौल पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसका जो राइट आंसर रहेगा C G Bruce. Question number 148 रहेगा, वर्तमान में कौन श्रीलंका के राष्ट्रपति हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A Gotabaya Rajapaksa. Question number 149 रहेगा, विश्व का सबसे गहरा ट्रेंच है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A Mariana Trench. Question number 150 रहेगा, अदरक के उत्पादन में हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला शीर्ष पर है? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी सिरमौर। तो दोस्तों ये थे जीके के क्वेश्चन जो हमने आपके साथ डिस्कस किए। वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। धन्यवाद दोस्तों।